आदरणीय अशोक गहलोत साहब, आदरणीय हमारे महासचिव अविनाश पांडे साहब, मंचासीन डोडी साहब, सी पी जोशी जी, मोहन प्रकाश साहब, पंकज जी, रघु शर्मा जी, हमारे जिलाध्यक्ष मीणा जी, ताराचंद बगोरा साहब, रघु मीणा जी, जुबेर खान साहब, मानवेंद्र सिंह जी, इजराज सिंह जी, बाया जी, ताराचंद साहब, भरत सिंह जी, अविनाश पांडे साहब, नमोनारायण मीणा जी, मंच पर सभी कांग्रेस नेता आज यहाँ मौजूद हैं। मैं एक बार पुनः आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से आदरणीय राहुल गांधी जी का झालावाड़ की धरती पर पुनः स्वागत करता हूं। एक बार जोरदार तालियां बजाकर राहुल जी का स्वागत करें। आज चुनाव के समय में राहुल जी झालावाड़ आए हैं। आज से साल सवा साल पहले बारह में एक बहुत बड़ी विशाल जनसभा को उन्होंने संबोधित किया था। हाड़ौती से आदरणीय सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी का विशेष लगाव है। यहाँ के लोगों ने हमेशा कांग्रेस पार्टी को, राहुल जी को, सोनिया जी को आशीर्वाद दिया है। यहाँ के लोगों के दुख और सुख में, सत्ता या विपक्ष में हमेशा और हर बार सोनिया जी, राहुल जी आते रहे हैं, मिलते रहे हैं। आज सात दिसंबर को विधानसभा के चुनाव हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आज यहाँ पर आए हैं आप लोगों से आह्वान करने के लिए, आप लोगों से निवेदन करने के लिए कि पिछले पांच साल का जो कुशासन रहा, वसुंधरा जी यहाँ के मुख्यमंत्री बनी दूसरी बार, लेकिन इतना बड़ा बहुमत लेने के बाद भी उन्होंने जनता के साथ विश्वासघात किया है। आज विकास के दम पर चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं है, इसलिए नाना प्रकार के मुद्दे उठाते हैं। अमित शाह साहब राजस्थान आए थे अपनी पार्टी का प्रचार करने के लिए, लेकिन वसुंधरा जी की पांच साल की रिपोर्ट कार्ड के बारे में उन्होंने चर्चा नहीं करी। राजस्थान में खड़े होकर आसाम की, बंगाल की, कश्मीर की, मंदिर की, मस्जिद की तमाम बातें उन्होंने करी हैं, लेकिन मुद्दे की बात, किसान की, बिजली की, खाद की, पानी की, शिक्षा की, चिकित्सा की, सुरक्षा की, उन बातों पर जिक्र नहीं किया, क्योंकि पूरा राजस्थान जानता है, पूरा देश जानता है कि राजस्थान के अंदर आज भी आठ से दस महिला बच्चियों का बलात्कार रोज होता है। ये वही इलाका है, बारह जिला में हम लोग गए थे साल डेढ़ साल पहले। यहाँ सेरिया समाज के हमारे आदिवासी भाई बहन रहते हैं। डेढ़ दर्जन बच्चे कुपोषण का शिकार होकर मर गए। राजस्थान में डेढ़ सौ से ज्यादा किसानों ने आत्महत्या करी है, उसमें से अधिकांश आत्महत्याएं हाड़ौती क्षेत्र की हुई हैं, बारह झालावाड़ में हुई हैं। ये मुख्यमंत्री का जिला है, मुख्यमंत्री का क्षेत्र है, लेकिन मुझे दुख है कहते हुए कि जो जिम्मेदारी का निर्वहन वसुंधरा जी को करना चाहिए था वो उन्होंने किया नहीं है। दावा किया वसुंधरा जी ने कि झालरा पाटन में उन्होंने सत्रह हजार करोड़ रुपए के विकास के काम कराए। मन से बोला, उनकी घोषणा के तुरंत बाद यहां के जिला कलेक्टर ने चिट्ठी लिखी भारत सरकार को कि झालावाड़ जिला, यहाँ पे शिक्षा नहीं है, लोग अशिक्षित हैं, बिजली की तारें नहीं है, पीने का पानी नहीं है, तो झालावाड़ जिले को अति पिछड़ा जिला घोषित करना चाहिए। मुख्यमंत्री का जिला साढ़े चार साल के बाद उन्हीं का कलेक्टर लिख के भेजता है कि झालावाड़ जिले को अति पिछड़ा जिले की श्रेणी में डाल दीजिए, क्योंकि यहां पर पर्याप्त विकास नहीं हो सका। कुछ समय पहले कांग्रेस पार्टी ने बारह से झालावाड़ एक किसान चलकर हमने किसान की आवाज को उठाया। कांग्रेस पार्टी ने सड़कों पर आकर वसुंधरा जी को कहा आप मुख्यमंत्री बनी हो, लेकिन किसान आत्महत्या कर रहा है, लहसुन की फसल पैदा करने वाले किसान अपनी जान लेने के लिए विवश हो चुके हैं, मंडियों में बैठे जमाखोर और कालाबाजारी करने वाले लोगों को आपका संरक्षण प्राप्त है, आप कृपा करके ध्यान दें। कुछ घोषणाएं हुई लेकिन धरातल पर किसान को राहत नहीं मिल सकी। साथियों, आज राहुल गांधी जी हमारे बीच आए हैं, आप सब लोगों को संदेश देंगे। पूरे राजस्थान में कांग्रेस पार्टी ऊर्जा और ताकत से आगे बढ़ रही है। पिछले साढ़े चार साल से कांग्रेस ने सड़कों पर आकर जनता की आवाज बनकर जो काम किया है, आज जनता के दिलो दिमाग में राहुल गांधी और कांग्रेस चुके हैं। अब भारतीय जनता पार्टी कोई भी ड्रामा कर ले, कोई हथकंडा अपना ले, कितनी अफवाहें फैला ले, लेकिन सात करोड़ राजस्थान के लोग कांग्रेस को आशीर्वाद देने के लिए उतारू हैं और सात दिसंबर को भारी बहुमत के साथ न सिर्फ राजस्थान में लेकिन हाड़ौती में, बारां में, झालावाड़ में हर सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत कर जाएगी। ये संकल्प लेने के लिए आप लोगों को यहां पर आमंत्रित किया था। राहुल गांधी जी से मैं निवेदन करना चाहता हूं, आज राजस्थान का नौजवान आपकी तरफ देख रहा है, कांग्रेस की तरफ देख रहा है। ये पंद्रह लाख नौकरी देने वाले लोग, लोगों के खाते में पैसा जमा कराने वाले लोग, इनकी नाक के नीचे भ्रष्टाचार हुआ है। मुख्यमंत्री का कार्यालय, मुख्यमंत्री के आसपास रहने वाले लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, फिर भी प्रधानमंत्री कुछ बोलते नहीं हैं। आज नौजवान और किसान कांग्रेस की तरफ बड़ी उम्मीद से देख रहा है और हम सब मिलकर ये संकल्प लेते हैं कि आने वाली जो सरकार बनेगी वो कांग्रेस पार्टी की बनेगी, भागीदारी होगी किसान की, नौजवान की, गरीब की, महिलाओं की और हर उस वर्ग की जो आज अपेक्षित महसूस करता है। आप सबसे मैं निवेदन करूंगा कि राहुल गांधी जी का स्वागत भी करें, लेकिन इनका भाषण सुनने के बाद पूरे झालावाड़ में जाके एक एक गांव, गली, मोहल्ले में जाकर कांग्रेस पार्टी का तिरंगा झंडा फहराएं और ये हाथ का निशान, अभी आदरणीय अशोक गहलोत साहब बोल रहे थे कि चुनाव में बहुत से लोग टिकट मांगते हैं और ये बात सच है, कि राजस्थान में इस बार राज कांग्रेस का आएगा तो लोग कार्यकर्ता अति उत्साह में बहुत से लोग टिकट मांग रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी सबकी सलाह के बाद एक व्यक्ति को टिकट देगी। उस व्यक्ति को जिताना हम सब कांग्रेसियों का कर्तव्य है और वही सच्चा कांग्रेसी है जो कांग्रेस का निशान और हाथ की पहचान पर अपना समर्थन, अपनी ताकत झोंक देगा। मैं आपसे अनुरोध करूंगा, आज छत्तीस कौम के लोग एकजुट हो जाएं। यहाँ पर सत्ता बदलने वाली है और राज जनता का आने वाला है, आप लोगों का आने वाला है। मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आपसे उम्मीद करता हूं कि आज से लेकर सात तारीख तक हम में से कोई घर नहीं बैठेगा और एक एक वोट कांग्रेस पार्टी के पक्ष में दिलवाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम साहब।